छठे भाव में अगर आपका कोई भी ग्रह अस्त हो रहा हो तो इसका कैसा परिणाम आप लोगों को मिलेगा। देखिए, जो अस्त ग्रह है वो आपका छठे भाव में ही होना चाहिए। हो सकता है सूर्य आपका पंचम में स्थित हो या सिक्स्थ में या सेवंथ में स्थित हो। तो यहाँ पे हम प्रत्येक ग्रह को लेंगे और उसके हिसाब से देखेंगे अस्त होने पर आपको क्या-क्या परिणाम मिल सकते हैं। अब सबसे पहले अगर बात करें शनि की, तो शनि यहाँ अगर अस्त हो जाता है सूर्य के द्वारा तो सूर्य यहाँ प्रबल रहेगा और शनि यहाँ कुछ हद तक कमजोर हो जाएगा अगर सूर्य के द्वारा वो कम्बस्ट हो रहा है, क्योंकि शनि के लिए एक न्यूट्रल साइन है और जबकि सूर्य के लिए उसकी मित्र राशि भी है। तो यहाँ पर अब आपको डिग्री डिफरेंस देखना पड़ेगा। साथ ही शनि यहाँ पर सेवंथ हाउस से संबंधित रिजल्ट्स को खोएगा, तो आपका मैरिज में डिले नहीं होगा, हालाँकि काफ़ी डिस्प्यूट होगा जीवन साथी के साथ, और ये आपके करियर के लिए काफ़ी अच्छा हो जाएगा। करियर आपका बहुत ही बढ़िया हो सकता है। करियर में शुरुआती समय में लेकिन स्ट्रगल करना पड़ सकता है आप लोगों को। इसके अलावा आपके लिए एक हम कह सकते हैं विपरीत राजयोग जैसी स्थिति भी बनेगी, लेकिन क्योंकि शनि अस्त होगा तो शनि अस्त होने की वजह से आपको एक अच्छा इनकम सोर्स मिलना और जीवन में ग्रोथ जल्दी होना, जीवन में आगे पदोन्नति वगैरह जल्दी मिलना, कैरियर अच्छा होना, ये सब देखने को मिल सकता है। इसके अलावा आपके जीवन साथी और जीवन साथी की फैमिली के साथ आपके काफ़ी डिस्प्यूट रह सकते हैं, लेकिन वो डिस्प्यूट के लेवल पे ही बात रहेगी। बाकी बहुत ज़्यादा आपको इस प्रकार की प्रॉब्लम्स का सामना नहीं करना पड़ेगा और आपको जीवन साथी से लाभ और जीवन साथी की फैमिली से भी काफ़ी लाभ होगा। अब ये स्थिति में आपको कोई भी बिजनेस नहीं करना चाहिए। बिजनेस करोगे तो ज़्यादा दिक्कतें आएंगी, ज़्यादा स्ट्रगल करना पड़ेगा। आपके लिए कैरियर वाइज देखा जाए तो जॉब ज़्यादा बेहतर रहेगा। फिर क्योंकि शनि कर्म कारक है, कर्म कारक अगर अस्त हो जाता है तो सूर्य का प्रभाव है, सूर्य का प्रभाव होने की वजह से जातक को अपने जॉब में ज़्यादा इनकम होगी, जातक बहुत ज़्यादा कॉम्पिटेटिव होगा, बहुत हार्ड वर्किंग होगा, लेकिन जितना वो हार्ड वर्क करेगा उसका रिजल्ट उसको जरूर मिलेगा। तो अब हम आगे बढ़ जाते हैं, बात करते हैं बुध के बारे में। बुध अगर आपका सूर्य के द्वारा अस्त हो रहा है तो बुध आपकी कुंडली में बारहवें घर का स्वामी है और बुध आपकी कुंडली में तृतीयेश भी है। इस केस में क्या होगा आपके साथ? इस केस में आप बहुत बेहतर तरीके से कम्युनिकेट कर पाएंगे अपने कार्यस्थल पर। साथ ही आप अपने कार्यस्थल पर आने वाली समस्याओं को बहुत ही इजीली सुलझा पाएंगे, आप सॉल्यूशन जल्दी निकाल पाएंगे। तो ये कुछ हद तक हेल्पफुल होगा आपके जो कलीग्स हैं, आपके जो बॉस हैं, उनके लिए भी। ऐसे में जातक कभी-कभी लोन भी अगर ले लेगा तो वो उसको जल्दी उतार देगा। साथ ही जातक को फैमिली के लिए कुछ खर्चे करने पड़ सकते हैं। कभी-कभी बहुत ज़्यादा मिसबैलेंस का सामना या ऐसी स्थितियों का सामना करना पड़ सकता है जहां पर आपने सही से बजट नहीं बनाया हो, बजट तैयार नहीं किया और बहुत ज़्यादा आपने खर्चे कर दिए हों, तो थोड़ा सा फाइनेंशियल कंडीशन में उतार चढ़ाव जरूर देखा जा सकता है, लेकिन फिर भी आप काफ़ी अच्छे से अपनी स्थिति को मैनेज कर लेंगे।
फिर क्योंकि बुध तृतीयेश भी है, तृतीयेश यहाँ आ रहे हैं तो निश्चित ही जातक का कम्युनिकेशन लेवल अच्छा होगा, जातक अपना कार्य बहुत बेहतर तरीके से कर पाएगा, जितनी भी समस्याएं आ रही हैं उनको दूर करके कार्य कर पाएगा। तो हम बोल सकते हैं कि बुध का यहाँ अस्त होना एक अच्छी ही स्थिति आपके लिए देखने को मिलेगी। इसके अलावा जातक अगर विदेश से जुड़ता है, विदेश जाता है कैरियर के लिए, तो उसको कुछ एक्स्ट्रा संभावनाएं भी देखने को मिल सकती हैं। उसके बाद लेंगे हम मंगल को। मंगल अगर आपका सूर्य के द्वारा अस्त हो तो निश्चित रूप से ये आपकी बॉस के साथ काफी विवाद करवा देगा आपको, और इवन ऐसा भी हो सकता है कि आप बहुत बड़े पद पे हो सकते हैं और आप भी एक अच्छे बॉस की तरह काम कर सकते हैं। लेकिन मंगल यहाँ अगर अस्त हो रहा है तो मंगल आपका पंचमेश भी है। पंचमेश होते हुए जातक को स्टडीज में काफी दिक्कतें आएंगी। इवन जातक विदेश भी जा सकते हैं कभी-कभी, और जातक को अपने पिता से डिस्प्यूट का सामना करना पड़ सकता है। जातक हर प्रकार की समस्याओं को निकालने के लिए या समस्याओं के निदान के लिए अच्छा रहेगा। जातक कोई भी प्रकार का कंपटीशन फाइट करेगा तो बहुत अच्छा रहेगा जातक के लिए। साथ ही जातक ये चाहता है कि वो दुश्मनों को एकदम आंख दिखाए और दुश्मनों को पराजित करे। इसके अलावा अपनी लाइफ में स्ट्रगल देखना चाहता है, समस्याएं देखना चाहता है कि वो उनका मुकाबला कर सके। तो एक बहुत ही क्रूर व्यक्ति की तरह आप अपनी समस्याओं को दूर करेंगे या जो भी दिक्कतें आपको वर्क प्लेस पे आ रही हो, भले ही आपकी डेली लाइफ में आ रही हो, उनको दूर करेंगे। ये स्थिति में कभी-कभी आपको स्वास्थ्य संबंधी कुछ सडन जैसे एक्सीडेंट हो गया या कहीं शरीर पे कोई कट लग गया, इस प्रकार की दिक्कतें आ सकती हैं। अदरवाइज आपको यहाँ स्थिति काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी। तो एक हम बोल सकते हैं एक बहुत ही ज़्यादा क्रूर व्यक्ति की तरह, एक बहुत निर्दयी व्यक्ति की तरह कभी-कभी आप अपने वर्क प्लेस पे नजर आ सकते हैं। तो ये स्थिति भी काफ़ी अच्छी देखने को मिलेगी और इसमें भी आपको करियर में ज़्यादा ग्रोथ मिलने की संभावना। इवन आपको विदेश के साथ अगर कनेक्शन है, किसी भी दूसरी कंट्री के साथ है, तो निश्चित ही यहाँ पर संभावनाएं ज़्यादा हो सकती हैं आपके लिए। फिर हम बृहस्पति को लेंगे। बृहस्पति अगर अस्त हो जाता है तो बृहस्पति के गुणों में वृद्धि होगी और बृहस्पति के गुणों में वृद्धि होगी तो जातक को फाइनेंशियली कभी-कभी प्रॉब्लम्स आएंगी, जातक को कुछ हेल्थ के इश्यूज आएंगे, जातक की हायर स्टडीज़ काफ़ी अच्छी हो सकती हैं। हायर स्टडीज़ के लिए इवन वो विदेश जा सकता है, उसको विदेशी भूमि पर बहुत ज़्यादा समय व्यतीत करना पड़ सकता है कभी-कभी। और क्योंकि जातक अपने साथ वालों को बहुत अच्छी सलाह दे पाएगा, अपने ज्ञान का और ज़्यादा विस्तार कर पाएगा। सूर्य के द्वारा बृहस्पति अस्त है तो जातक अपने संतान के लिए बहुत कुछ करेगा, संतान को पूरा सपोर्ट करेगा और संतान के प्रति वो काफ़ी कॉन्शियस भी रहेगा। इसके अलावा संतान के साथ थोड़ा बहुत मिसअंडरस्टैंडिंग या संतान की हेल्थ को लेके कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। ऐसा जातक अपने ज्ञान का कभी-कभी घमंड भी करेगा और वो अपने कलीग्स को प्रेशराइज कर सकता है, वो उनको एक तरीके से देखा जाए तो काफ़ी हम बोल सकते हैं किसी के ऊपर हावी होना, हावी हो सकता है वो। तो ऐसे में अपने ज्ञान के द्वारा या अपनी वाणी के द्वारा आप बहुत ज़्यादा हावी होने की कोशिश करेंगे, क्योंकि सूर्य वाणी स्थान का स्वामी भी है, तो ऐसे में आपका विवाद अक्सर होता रहेगा। फिर बृहस्पति नाइन्थ लॉर्ड है, नाइन्थ लॉर्ड होने की वजह से बृहस्पति के नाइन्थ हाउस के जो रिजल्ट हैं यहाँ काफ़ी अच्छे रिजल्ट आपको दिखाई देंगे। पिता के साथ भी थोड़ा सा मिसअंडरस्टैंडिंग देखने को मिलेगा, बट जातक का लक बहुत ज़्यादा साथ देगा। जातक जितना ज़्यादा मेहनत करेगा, जितना ज्ञान अर्जित करेगा जीवन में, उतना ही ज़्यादा जातक का लक साथ देगा। अब ये क्योंकि बृहस्पति का फिर एस्पेक्ट पड़ जाता है यहाँ से टेंथ हाउस पे, टेंथ हाउस पे जब एस्पेक्ट पड़ जाता है तो इस केस में आपको हमेशा सूर्य सपोर्ट करेंगे आपके कैरियर में, और क्योंकि सूर्य का तो ये उच्च का घर भी है तो कैरियर बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने के चांसेस हैं। कैरियर में बहुत ज़्यादा नेम फेम मिलने के चांसेस हैं। जातक को काफ़ी बार इधर उधर ट्रेवल करना पड़ सकता है, कैरियर में स्थान परिवर्तन बहुत बार हो सकता है, ये भी संभावनाएं देखने को मिल सकती हैं। फिर जातक को कभी-कभी फाइनेंशियली भी प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन जातक का जो इनकम होगा काफ़ी अच्छा होगा, हालांकि उसको शुरू में काफ़ी स्ट्रगल करना पड़ा हो। उसके बाद शुक्र को लेंगे। शुक्र यहाँ अगर सूर्य से अस्त हो रहे हैं तो निश्चित ही शुक्र अगर अस्त हो रहे हैं तो मैरिड लाइफ में थोड़ी बहुत प्रॉब्लम्स आपको रहेंगी, लेकिन धन की स्थितियों को लेकर देखा जाए तो जातक काफ़ी धनी हो सकता है। इवन वो काफ़ी बार किसी के साथ कोई चीज़ के लेन देन या अगर विदेश चला जाए तो उनसे भी काफ़ी धन प्राप्त करेगा। इसके अलावा जातक का हम बोल सकते हैं कि जो भौतिक सुख है बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, लेकिन जातक को स्त्रियों का सपोर्ट बहुत ज़्यादा रह सकता है अपने वर्क प्लेस पे, और उसको अपने जीवन साथी के साथ ईगो प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। जीवन साथी के साथ वो संतुष्ट नहीं है, जीवन साथी के व्यवहार से संतुष्ट नहीं है, वो रिलेशनशिप से संतुष्ट नहीं है, और काफ़ी बार आपका जीवन साथी आपके लिए बड़ा कारण बन सकता है बहुत बड़े कोई खर्चे करने के लिए। तो यहाँ मनी वाइज स्थिति उतनी अच्छी नहीं दिखती, कभी-कभी आपका बजट बहुत ज़्यादा बिगड़ जाएगा या आप एक बहुत राजा जैसा जीवन जीने को देखेंगे। कभी-कभी आप लोन भी ले लेंगे, उधार भी ले लेंगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि पैसा नहीं रहेगा आपके पास, पैसा हमेशा रहेगा, बट रिलेशनशिप और मैरिड लाइफ में दिक्कतें आएंगी। इसके अलावा अगर किसी स्त्री का ऐसा कंडीशन बन रहा हो कि शुक्र सूर्य से अस्त हो रहा हो तो उसको भी फाइनेंशियली कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, जैसे कि वो अपना बजट बना के नहीं चलती हो, बहुत ज़्यादा वो पैसे को उड़ाती हो, और उसको हालांकि मनी वाइज देखा जाए तो फादर का सपोर्ट बहुत अच्छा रह सकता है। फिर शुक्र अगर यहाँ अस्त हो जाता है तो जातक हमेशा लोन वगैरह लेके भी या कैसे भी वो ऐश करेगा अपनी लाइफ में हमेशा, और उसको लेकिन शुरू में उतना ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत रहेगी उसको अपने सुखों को प्राप्त करने के लिए, धन को प्राप्त करने के लिए, अच्छा नेम फेम प्राप्त करने के लिए।
इसके अलावा अब हम देख लेते हैं चंद्रमा को। चंद्रमा अगर सूर्य के द्वारा अस्त हो रहे हो तो चंद्रमा लग्नेश है। लग्नेश होने की स्थिति में सूर्य आपको पावर देंगे, यहाँ पर मजबूत करेंगे। जातक धन के मामलों में अच्छा होगा और इमोशनली काफ़ी स्ट्रांग होगा जातक। जातक निर्णय लेने में काफ़ी अच्छा होगा, अपने डेली के रूटीन को संभालने के लिए अच्छा होगा। हालांकि कुछ हद तक अगर चंद्रमा यहाँ पर किसी दूसरे ग्रह से पीड़ित हो तो मानसिक रूप से समस्याएं हो सकती हैं या हेल्थ को लेकर दिक्कतें आ सकती हैं, लेकिन आप में एनर्जी बहुत ही ज़्यादा रहेगी, तो कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ा हुआ रहेगा। साथ ही फालतू के इमोशंस आप में नहीं रहेंगे, इमोशनली बहुत ज़्यादा बैलेंस्ड आप रहोगे। अब सूर्य कितना नज़दीक है चंद्रमा के, जितना ज़्यादा सूर्य नज़दीक होगा उतनी ही प्रबलता सूर्य की बढ़ेगी, तो उतने ही इमोशंस आपके खत्म होंगे और आपको एक प्रबलता मिलेगी आंतरिक रूप से भी और बाहरी रूप से भी। साथ ही आपका जो व्यक्तित्व होगा काफ़ी ज़्यादा करिश्माई होगा। तो ऑलरेडी हम अब सब कुछ डिस्कस कर चुके हैं। फिलहाल वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।